नमस्कार दोस्तों, मैं naveen भारती स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल how doctor things में। आज हम बात करने वाले हैं कि neck pain को यानी कि गर्दन के दर्द को हम घर पे ही कैसे ठीक कर सकते हैं। गर्दन का दर्द होता क्यों है और इसके क्या-क्या सिम्टम्स हो सकते हैं, उसके ऊपर वीडियो मैंने पहले से बना दी है, आप चाहे तो जाके चेक कर सकते हैं और उसके बाद इस वीडियो को आप देख सकते हैं। यदि किसी के गर्दन में कंटिन्यू दर्द रहता है या फिर किसी बैड पोस्चर की वजह से वो गर्दन का दर्द आ रहा है तो उसको हम घर पे कैसे ही ठीक करें, तो उसके लिए कुछ एक्सरसाइज बताई गई हैं। तो सबसे पहले एक्सरसाइज मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ। आपको क्या करना है, अपने एक हाथ को पीछे की साइड ले जाना है और दूसरे हाथ से अपने सर को ऐसे पकड़ना है और नीचे की तरफ उसे खींचना है। जब आप नीचे की तरफ खींचेंगे तो आपको एक स्ट्रेच फील होगा। अब इसको होल्ड करके रखना है टेन टू फिफ्टीन सेकेंड के लिए। ऐसे ही सेम दूसरी साइड भी इस एक्सरसाइज को हमें रिपीट करना है कि दूसरे हाथ को पीछे ले जाइए और एक हाथ से अपने यहाँ से पकड़ के एक स्ट्रेच दीजिए। ठीक है, तो इस तरीके से इस एक्सरसाइज को करना है। जो स्ट्रेच का होल्ड होगा वो टेन टू फिफ्टीन सेकेंड के लिए होगा और इसके फाइव रिपीटिशंस आपको करने हैं। उसके बाद बढ़ते हैं हम नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ। उसमें क्या करना है आपको, आपको वापस सेम पोजीशन में एक हाथ को पीछे की साइड ले जाना है और दूसरे हाथ से ऐसे पकड़ना है अपने सर को और ऐसे स्ट्रेच देना है। इस बार आपको कोई ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ नहीं देखना, सीधा एक स्ट्रेच देना है। आपको मेरी गर्दन में देखो स्ट्रेच दिख रहा होगा क्लियरली। तो ये भी सेम टेन टू फिफ्टीन सेकेंड के लिए होल्ड करके रखना है। होल्ड करने के बाद इस एक्सरसाइज को कम से कम पाँच बार घर पे करना है डेली रूटीन में, जो कि आपके लिए neck pain के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। neck pain आपका रिलीफ हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ, जिन्हें हम आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज के नाम से जानते हैं। इसमें क्या करना है, सबसे पहले अपने सीधे हाथ से क्या करना है, ऐसे अंदर की तरफ फोर्स लगाना है और अपने सर से उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाना है, कुछ इस तरीके से। तो आपको ये मसल में कॉन्ट्रैक्शन फील होगा, गर्दन की मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन फील होगा और इसी को बोलते हैं हम आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज। इसमें भी टेन टू फिफ्टीन सेकेंड का होल्ड देना है और पांच बार करनी है। ठीक है, उसके बाद सेम ऐसे अपोजिट साइड में करना है, हाथ से फोर्स अंदर की साइड और सर से फोर्स हाथ की तरफ, और एक कॉन्ट्रैक्शन जो फील होगा वो नेक की मसल्स में फील होगा।
और जो फ्री हैंड है आप उसको ऐसे ही फ्री छोड़ सकते हैं, उससे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो ये हो गई लेटरल साइड के लिए एक्सरसाइज आइसोमेट्रिक। उसके बाद है हमारा एंटीरियर साइड के लिए आइसोमेट्रिक। एंटीरियर साइड में आइसोमेट्रिक करने के लिए दोनों हाथों को इस तरीके से बांध लीजिए और अपने सर से ऐसे बाहर की तरफ आपको फोर्स लगाना है, मैं इस तरीके से दिखा देता हूँ। सर से आपको बाहर की साइड फोर्स लगाना है और हाथ से अंदर की तरफ फोर्स लगाना है, तो आपको एक नेक में कॉन्ट्रेक्शन फील होगा। तो ये भी वही सेम रिपीटिशन होंगे इसके, टेन टू फिफ्टीन सेकेंड का होल्ड एंड इसमें क्या करना है, ये भी पाँच से छः बार आप कर सकते हो। उसके बाद सेम एक्सरसाइज इसी का दूसरा है पोस्टीरियर साइड के लिए। उसमें क्या करना है, सेम हाथों को आप बांधेंगे और पीछे की तरफ ऐसे रखेंगे और अब की बार जो गर्दन से फोर्स लगेगा वो पीछे की साइड लगेगा और जो हाथ से लगेगा वो आपका आगे की साइड लगेगा। कुछ इस तरीके से देखिए, ये फोर्स मेरा आगे की तरफ और गर्दन पीछे की तरफ, और आपको एक नेक में एक कॉन्ट्रेक्शन फील होगा। तो कुछ इस तरीके से ये एक्सरसाइज को करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये एक्सरसाइज आपको समझ में आ गई होंगी। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड लाइक कीजिए वीडियो को एंड कमेंट करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।